वेलकम टू प्रताब क्लासिस दोस्तों प्रताब क्लासिस की यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है तो आज हम फिर से करंट अफेर्स 2021 रिविजन क्लास लेके हैं जो डेली आपको शाम आठ पिम ये वीडियो उपलब्द रहेगा और जो भी विदार्थी राजस्तान प्ल प्रताब क्लासिस चैनल पर आपको उपलब्द हो रहे हैं तो लगतार हमारी इस वीडियो के साथ बने रहे हैं और अब तक जो भी जनवरी 2020 से लेकर अब तक का जो भी घटनाओं का जो गट करंट है उनका सारगर्बित विचलेशन हम इस वीडियो में उपलब्द करवा र इस पर राजस्तान के किन दो पुलिस अधिकारियों को रश्टपती पुलिस पदक से सम्मानित करने की गोशना की गई है तो अभी हाली में जो केंदरी ग्रै मंत्राले द्वारा है अभी जो दो पुलिस अधिकारियों को रश्टपती पुलिस पदक से सम्मानित करने की गो राजे सरकार द्वारा वर्ष 2021 में निमन में से कौन सी नीती जारी की जाएगी तो अभी जो बजट हुआ है उसमें राजे सरकार द्वारा 2021 में ये कई नीती लागों की गिए इसमें महिला कल्यान नीती, हस्त सिलप नीती और स्टार्ट अप नीती और राजस्तान फॉर्मर producer organization निती यानकी FPO ये सबी विलकाव इसमें चैन करना है ये चारों इसमें सही है A, A, B और C ये चारों विकल इसमें सही है मुखे तते कि हम बात करते हैं बज़र 2021 में गोशना कीगी कि वर्ष 2021 में बालिकाव वह महिलाओं के समरग विका से तू महिला कल्याण निती और कर्शकों के उठाने तू राजस्तान FPO निती और सिलफ कलाओं के विका से तू हस्त सिलफ निती और स्टार्टप को पुरुस्तान देने दू स्टार्टप अपनीती को लग किया जाएगा इन चारों की गोशना हो चुकी है 2020-21 में राज़े सरकार द्वारा चार नीती है ये माईला के लाण नीती, हस्त शिलप नीती और स्टार्टप नीती और राज़े स्टान फॉर्मर प्रोडूसर और्गनेसेजन नीती यहनकी एफ़ पी ओ नेक्स्ट कोशन है राज़े स्टान में वर्ष 2019-20 तक विद्यूतीकर्ट अबाद गाउं की संक्या कितनी है तो 2019 बीस तक जो विदूती करत अबाद गाउं की संक्या है वो है 43,199 में कितने हैं 43,199 में मुख्य तर्थे के हम बार्थ करते हैं 2011 की जनगंडा के अनुसार रज्य में कुल गाउं थे 46,666 थे जिन में 1473 गाउं गेर अबाद गाउं है और जो सेस हैं 43,199 में गाउं उसमें 100% गाउं में दिसमबर 2019 तक आर्थिक समिक्षा 2019 पिस तक विदूत पहुंच चुकी होगी मतलब ये सेस बचके हैं 43,199 में जो गाउं अभी लगबग 2019 पिस तक विदूत पहुंच चुकी है नेक्स्ट कॉशन है राजे सरकार द्वारा जारी नुवीन्तम सोरूर जानिती है तो राजे सरकार द्वारा अभी जो नुवीन्तम सोरूर जानिती है वो है सोरूर जानिती 2019 कौन सी है सोरूर जानिती 2019 मुखे तटे देखो किसका मतलब है कि 2019 में जो सोरोरजा नीती है वो क्या नीजी निवेसकों को अकरशित करने के उदेशे से इसको जारी किया गया है नाक्स्ट कोशन है राजस्तान में 120 मिटर की उंचाई पर उपलब्द संभावय पावन उर्जा शमता कितनी अनुमानित की गई है तो अभी जो अभी आली में 1270 मेगावाट है वो राजस्तान में 120 मिटर की उंचाई पर उपलब्द संभावय पावन की उर्जा शमता अनुम अध्यन में यह अनुमान लगाय गया है कि राजस्तान में 120 मिटर की उंचाई प्रवपलब्द संभावय पाउन उर्जा शम्ता 1257 मेगवाट है कितनी एक एक लाग स्थाई जार 750 मेगवाट है इतनी आपको याद रखनी है नेक्स्ट कॉशन है राज्य के किस फूर्ड फूर्ड क्राफ्ट इंस्टिटूट को राज्य होटल प्रवंद संस्तान की रूप में कर्मनत किया गया है तो अभी फूर्ड क्राफ्ट इंस्टिटूट दोलपूर को अभी इसको राज्य होटल प्रवंद संस्तान की रूप में कर्मनत किया गया है मुक्के तत्य देखो प्रेटन मंत्राले भरार्थ सरकार ने फूर्ड क्रॉफ्ट इंस्टिटूट दोलपूर को अभी इसको दर्जा दिया गया है नेक्स्ट कॉच्टन है जेपुर मेट्रो का फेज 2 कहां से कहां तक परस्तावीत है तो अभी जेपुर मेट्रो का फेज है वो सितापुरा से अंबा बाड़ी तक है सितापुरा से अंबा बाड़ी तक है जेपुर मेट्रो का फेज 2 फेज नेक्स्ट कॉच्टन है आपकी बेटी योजना में कक्षा 9 से 12 में अध्यनरत योग्य बालिकों को दी जाने वाली पुर्षकार की रासी कितनी कर दी गी है तो ये कर दीगी है 25 रुपए कितनी 25 रुपए कर दीगी है जो कक्षा 9 से 12 लेकर जो अध्यनरत बालिकाई हैं उनके लिए 25 रुपए कर दीगी है मुखे तत्य देखो राज्य सरकार ने वर्ष 2019-20 में यहरासी 1500 से बढ़ाकर 25 रुपए कर दीगी है और जो कक्षा 1 से 8 में अध्यनरत बालिकाउं को उनकी जो रासी है वो 1100 से बढ़ाकर 2100 रुपए कर दीगी है इतनी बाते आपको याद रखनी है नेक्स्ट कोईशन है राज्य में चोपाल कर समदाइक बाल सभा का योजन किस तिति को परारम भुआ था तो रज्य में चोपाल पर समदाइक बाल सभा का योजन हुआ था 9 मई 2019 को अब है 9 मई 2019 को इसका योजन परारम हुआ था मुख्य तत्य देखो परदेश में सामदाइक बाल सबा का आयोजन गाउं की चौपाल पर किये जाने का प्रारम सरवपर्थम जेपुर जिले में 9 मई 2019 को किया गया है इसके बाद हर माय सन्यवार को वरहत स्तर पर बाल सबाउं का आयोजन हो रहा है मुख्य तत्य हम लेके हैं इस वज़े से क्योंकि एक दो विदार्थियों की कनफ्यूजिंग रहती थी कि ये परसन कहा से आये ये से विशले हमने इसके पीछे जो मैंने तत्य डाल दी है इसे आप हो कनफ्यूजिंग नहीं रहेगी तो आगे है वरक्ष मितर योजना का समद्ध है क्या है वरक्ष मितर योजना का समद्ध है तो ये है विद्याल्यों में नव परवेशित बालकों द्वारा वरक्ष रोपन करवानने से समद्ध है वरक्ष मितर योजना का इतनी याद रखना है नेक्स्ट कॉसें है पोस्टिक गर्बवती मेलाओं के लिए वित्रन योजना का सुबारम कहां किया गया है गुजरात की राजदनी गांदिनगर में कहां उजरात की राधनी गंधिनगर में मुख्य तते देखो केंदर ये ग्रैम मंतरी सीरी अमित शाने लोक सबासन से दिया छेतर गंधिनगर में गरब ववती मैलाओं के लिए पोस्टिक सुबारम किया है नेक्स्ट कोचन है अंतराष्टिय सेन्य तकनिकी फोरम आर्मी दोजारी किस का आयोजन किस स्थान पर किया गया है जो अंतराष्टिय सेन्य तकनिकी फोरम आर्मी दोजारी किस का है उसका आयोजन रूस में किया गया है कहां रूस में किया गया है उसका आयोजन मुख्य तते देखो भारत ने सवदेश निर्मित लड़ाकू विमानों को रूस के मास्कों में अंतराष्टिय सेन्य तकनिकी फोरम आर्मी 2020 में पेस किया गया है रूस की जो राधनिय मास्कों में अभी अंतराष्टिय सेन्य तकनिकी फोरम आर्मी 2020 में इसको पेस किया गया है नेक्स्ट क सुरवपरतम खेला गया इसका पहला मेच मुख्य तत्य देखो International Cricket Counseling यानि ICC ने मेश T20 World Cup 2020 के schedule का एलान कर दिया है और tournament का पहला मेच 17 October को उमान में मेजबान उमान और पोवा न्यूगिनी के बीच हुआ है तो यह याद रखना है कि इसका पहला International Cricket Counseling जो अभी इसका वर्ल्ड कप दोजरी किसका schedule एलान कर दियेगा और इसका पहला मेच होगा उमान में नेक्स्ट कोशन है हिंदूस्तान Aeronautics Limited द्वारा उडान योजना को समर्थन देने के लिए किस देशी विमानों का निर्मान किया जा रहा है तो अभी तो इसका किया जा रहा है हिंदूस्तान 226 जो विमान इसका निर्मान किया जा रहा है किसको हिंदूस्तान Aeronautics Limited द्वारा उडान योजना को समर्थन देने के लिए हिंदूस्तान 226 इसका निर्मान किया जा रहा है मुख्य तते देखो H.H.A.L. ने 15 अगस्ट 2021 को हिंदुस्तान 228 विमान के ग्राउंड रन और लो स्पीड टेक्सी ट्राइल को सफलतापुरक अंजाम दिया है इस विमान का उदेश है किसका उपयोग सिविल उपरेटरों और राज्य सरकारों द्वारा प्रशिक्षन रख रखाओ और रसद की दिसा में दिर्बाद समर्थन के साथ उनके अंतराज्य और अंतराज्य संपरक के लिए स्पलतापुरक किया जा सकता है नेक्स्ट कोशन है पांस सितंबर को राजस्तान के किन सिक्षकों को राष्टिय सिक्षक पुर्शकार परदान किया जाएगा तो पांस सितंबर को अभी दो जो जो राष्टिय सिक्षक है उनको पुर्शकित किया गया एक तो दीपक जोसी वेकाज जैसी है इन दोनों को प पुर्षकार दिया जाएगा और विकानेर के दीपक जोसी ओनलाइन शिक्षा को बढ़ावा देने के लिए और जुन-जुनु के जैसे हैं दनकड ये सहरीक शिक्षा से स्मंदीत है इन दोनों को अभी दीपक जोसी और जैसे हैं इन दोनों को अभी पांस सितंबर को टोक्यो पेरा उलम्पिक में सिधा ही सोरन पदक जीता है और की गॉल्ड मेडल जीता है इसके मुखे तेते देखो टोक्यो पेरा उलम्पिक में जैप्र के बेड मिटन खिलाडी कृष्णा नागर ने दुनिया बर में बारत का नाम रोशन कर दिया एक्स जो इसकी जो केट में हुए प्रोमांचिक मामले में कृष्णा ने होंग कोंग के चू बान केई को करारी सिकस्त देकर गोर्ड मेडल जीता है तो ये नीचे हो रहा है कृष्णा राजस्तान के दूसरे खिलाड़ी है जिन्हों ने ओलंपिक में गोर्ड मेडल जीता है और इससे पहले शुटिं रवी विष्णूई और अमन्ण सिंग स्यखावत का चैन किया गया है र विष्णूई का चैन सेनियर केटगरी में और अमन्ण सिंह सेकावत का जूनियर केटगरी के लिए उपयोगे किया गया है इन दोनों को याद रखना नेक्स्ट कोशन है अकील अब्दुल्ला हमीद कुरेशी ने राजस्तान के कौन से मुख्य नयदीस के रूप में शपत लिया है तो 38 हमारे जो मुख्य नयदीस है राजस्तान के अकील अब्दुल हमीद कुरेशि ने राजस्तान की 31 workers connection की रूप में शपत ली है मुख्य तते देखो राजस्तान हाई कोड़ के 31 मुखय नाची स की रूप में अकील कुरेशि को राजेपाल कलराज मिसर के द्वारा शपत लिलाए गई है तो सपत आयो मुं मुख्य दियादिष को शिर्फ राज्य पाली सपत दिलाता है बारत ने 2021 23 संपियन्शिफ में कितने पदख जीते हैं मुख्य दिया जिन त्मिग ineंडिया के तेरह राज्यों ने श्यूंकत राज्य अर्जी अमरीका के साउथ डोकोटा में आयोजी कि बारत ने जो 2021 तिरंजाजी विश्व चेंपियंशिप में तीन रज़त पदक जीते हैं नेक्स्ट कोचन है कि विश्व नदी दीवस कम मनाया गया है तो विश्व नदी दीवस है वो 26 सितंबर को मनाया गया है कम मनाया गया है 26 सितंबर को यह याद रखना मुखे तते देखो विशव बर में नदियों के समर्थन स्रक्षन और स्रक्षन की आवशक्ता के बार में वेस्विक जागरुता बढ़ाने के लिए 2005 से हर साल सितंबर के चोत्ते रवीवार को विशव नदी दिवस मनाया जाता है 2021 में 26 सितंबर को विशव नदी दीवस मनाय गया है बारतिय सेना ने विशव सांसकर्तिक महोचव किस सहर में अयोजित किया गया तो बारतिय सेना ने विशव सांसकर्तिक जो महोचव है वो अभी कोलकता में अयोजित किया गया था किस ने विश्व सांस्कर्तिक माउट्सो बारते सेना द्वारा कोलकता में मुखे तथे देखो बारते सेना 26 से 29 सितंबर तक कोलकता में विज्व सांस्कर्तिक माउट्सो का आयोजन किया था Next question है किस राज्ये में दुनिया के सबसे उंचे EV charging station का उधगाटन हुआ है तो अभी हिमाचल प्रदेश में दुनिया के सबसे उंचे EV charging station का उधगाटन हुआ है मुखे तत्य देखो हिमाचल प्रदेश में लाहोल और स्पिति जिले के काजा गाउं में दुनिया के सबसे उंचे electronic वहां चार्दिक station का उधगाटन किया गया है ये आपको याद रखना है next question है रश्टिय डीजिटल स्वास्थ्य mission किस ने सुरू किया है तो रश्टिय जो डीजिटल स्वास्थ्य mission है वो हमारे देश के परधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सुरू किया है डीजिटल स्वास्थ्य lawyer योजना मुक्रेय देखो परधानमंत्री नरेंद्र मोदी 27 सितम्बर को रश्टिय डीजिटल स्वास्थ्य mission के रश्टिय रॉल आउट की गोश्ना की है और इस मुखे तत्य देखते हैं बारतिय स्टार खिलाडी पंकज अडवाणी ने फाइनल में पाकिस्तान के बाबर मसिय पर जीत के साथ IBSF 6 रेड स्कुनर विस्व कप में जीत के साथ अपना 24 विस्व किताब हासिल किया है यह याद रखना कि बारतिय स्टार खिलाडी ने अभी पंकज अडवाणी ने अभी दोहा में 24 विस्व किताब जीता है आज का अंतिम क्योंस्टन नेशनल सिंगल विंडो सिस्टम की सुरुआत किस ने की तो नेशनल सिंगल विंडो की सुरुआत की थी प्यूस गोहल ने किसने प्यूस है गोहल ने केंदरिया और वानेजिया और द्योग मंतरी प्यूस गोहल ने केंदरिया वानेजिया और द्योग मंतरी प्यूस गोहल ने यूएस को और वेपसेयों के लिए नेशनल सिंगल व को दबाईए चेक जैसे ही वीडियो अप्लोड होगा उसका नोटिपेशन आप तक पहुंच जाए तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना कुमेंट करो ज्यादा से ज्यादा शेयर करना और पीडियेप है वह हमारी टेलीग्राम पर परताफ क्लासे सर्च करके वहां से आप डावनलोड कर सकते हैं और इस वीडियो के डिस्कृषन में भी टेलिग्राम का लिंक है वहां जाके पिस तो लागा तार शाम 8 इस वीडियो के साथ हमारे साथ जुड़े रहिए और हैं इस क्रेटर रिवीजन का जो क्रेंट है वह अपना तियार कर लीजिए तो जो भी उतारती group D की त्यारिक रहे हैं उनके लिए special ये भी लगबग ठीक रहेगा क्योंकि पीछे का current जो उसमें online exam होगा क्योंकि पीछे का current उसमें पूछा जाएगा तो तन्य बाद दोस्तो जै हिंद जै भारत